Youth. So hi friends, welcome back to our YouTube channel JK Youth. So आज जो jk Post Office की तरफ से रिक्रूटमेंट प्रोसेस स्टार्ट हुई थी फॉर 266 पोस्ट्स, उनके लिए हम वीडियो लेकर आए हैं कि आप किस तरह से अप्लाई कर सकते हो और पूरी notification हम आपको बताएंगे कि क्या है, कौन से पोस्ट्स है। तो सबसे पहले इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन पे आप जाएंगे, एक लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आप हमारे इस पोस्ट पे आएंगे, इस आर्टिकल पे, और इस आर्टिकल पे आते ही आप पूरी तरह से पढ़ सकते हो कि क्या रिक्रूटमेंट प्रोसेस है, किस चीज़ के लिए है। यहाँ पे आप इजीली पढ़ सकते हो अभी। और इसके बाद आप देख सकते हो कि ये ग्रामीण देव सेवक के लिए पोस्टेज है और जो टोटल पोस्टेज है वो 266 है। पोस्ट नेम इनको इन्होंने ऑलरेडी दिया है ग्रामीण देव सेवक। तो क्वालिफिकेशन टेंथ पास होने वाली है, आ, किसी भी बोर्ड से आपने टेंथ किया होना चाहिए। एज लिमिट जो है वो मिनिमम एटीन ईयर्स और मैक्सिमम फोर्टी ईयर्स होनी चाहिए। उसके बाद हम जाएंगे, स्टार्टिंग डेट जो है वो इसकी thirtieth of September two thousand twenty one थी, जो ऑलरेडी जा चुकी है, मतलब तब से फॉर्म इसके लिए भर रहे लोग। और जो इसकी लास्ट डेट है वो twenty nine, twenty ninth of October two thousand twenty one रहेगी। इसके बाद अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप इस पीडीएफ लिंक जो हमने ऑप्शन दिया इस पर क्लिक कर सकते हो। और यहाँ पे हम अगर फ़ी की बात करें तो ओपन मेरिट और जो मेल है बाकी ओपन मेरिट के साथ साथ ई डब्ल्यू एस मेल उनकी हंड्रेड रुपीज़ है, और फीमेल जितनी भी होंगी किसी भी कैटेगरी की उनके लिए फ्री है, plus S C S T P W categories के लिए भी फ्री है। रही बात कैटेगरी वाइज सीट डिस्ट्रीब्यूशन की, तो ओपन मेरिट की वन हंड्रेड नाइनटीन पोस्ट्स है, ओ बी सी की सिक्सटी फाइव पोस्ट्स है, और ई डब्ल्यू एस की ट्वेंटी फोर पोस्ट्स है, एस टी की ट्वेंटी थ्री पोस्ट्स है, और एस सी की ट्वेंटी नाइन और पी डब्ल्यू की, पी डब्ल्यू डी की सिक्स पोस्ट्स है। रही बात आप किस तरह से इसके लिए अप्लाई करोगे, हमने यहाँ पे दिया हुआ है how to apply for JK postal office vacancies. इस लिंक पे क्लिक करेंगे आप और आप इंडिया पोस्ट के official website पे आएंगे। और इस website पे आप देख सकते हैं कि ऑलरेडी इन्होंने यहाँ पे अपलोड कर रखी है इसकी पीडीएफ। ये साइड में आपको दिया हुआ है Jammu and Kashmir 266 posts. PDF मैंने डाउनलोड की और मैं ओपन कर रहा हूँ, तो आप ये पीडीएफ डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हो अगर आपके पास इतना टाइम है, और देख सकते हो कि पोस्ट्स कौन-कौन से कौन-कौन से एरिया में है, किस डिस्ट्रिक्ट में है, किस तहसील में है, और किस post office के लिए पोस्ट्स है, और उसकी कैटेगरी क्या है, टोटल सैलरी क्या है उसकी, और वो किसके अंडर आती है। तो आप यहाँ से इजीली देख सकते हो। इसके बाद आप official website पे आएंगे और सबसे पहले रजिस्ट्रेशन जो ऊपर दिया गया है यहाँ पे, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा और रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर, क्लिक करें, या फिर आप स्टेज वन यहाँ पे नीचे स्टेप्स टू अप्लाई पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा।
उसके बाद आपको ये जो ऑप्शन दे रहा है ये आपको फिलअप करने होंगे अच्छे से, और लास्ट में यहाँ पे सबमिट ऑप्शन आ रहा है वो सबमिट करना होगा। सबसे पहले आपको नाम, फादर्स नेम वगैरह सब कुछ देखिए वो फिलअप करना है। उसके बाद आपको फ़ी इसकी पे करनी होगी और फ़ी पे करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन नंबर बनेगा। रजिस्ट्रेशन नंबर आपका रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते ही बनेगा। एक्चुअली सॉरी, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे ओटीपी आएगी आपके फ़ोन पे, तो एक रजिस्ट्रेशन नंबर बनेगा। उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन यहाँ पे देना है, रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद मेक पेमेंट करनी है। अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको कोई फ़ी नहीं लगेगी, और अगर आप जनरल के हो तो और अगर आप जनरल कैटेगरी के हो तो आपको इसके लिए फ़ीस सबमिट करनी पड़ेगी। और लास्ट में यहाँ पे आपको आता है अप्लाई ऑनलाइन, तो ये सबसे लास्ट वाली इसकी स्टेप रहने वाली है। इस पर आप क्लिक करेंगे फ़ी सबमिट करने के बाद यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देना होगा और आपको अपना सर्कल सेलेक्ट करना होगा। सर्कल मीन्स आपकी स्टेट जो आ रही है वो सेलेक्ट करनी होगी। आप Jammu and Kashmir सेलेक्ट करेंगे पहले, लेकिन अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देंगे और फिर सबमिट कर देंगे और आपकी फॉर्म इसके साथ सबमिट हो जाएगी। उसके बाद कुछ प्रोसेसेस फिर भी रहेंगी, जैसे कि एप्लीकेशन फॉर्म, अपलोड डॉक्यूमेंट्स और चूज़ प्रेफरेंसेस और प्रिंट एप्लीकेशन। एप्लीकेशन फॉर्म में आपको अपनी जो डिटेल्स होंगी वो सबमिट करनी होंगी और उसमें आपको टेंथ के मार्क्स भी पूछेंगे, वो भी अपलोड करने हैं। उसके बाद डॉक्यूमेंट जो जो आपसे मांगी वो अपलोड करने हैं और फिर चूज़ प्रेफरेंसेस, आप किस एरिया से बिलोंग करते हो वो आप देख सकते हो और किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो वो भी आप यहाँ से देखकर वो सेलेक्ट वहाँ पे कर सकते हो। और इसी तरह से आपको ये फॉर्म इजीली सबमिट करनी है लास्ट में। और उसकी एक इसके बाद आप इसकी चूज़ प्रेफरेंस करने के बाद इसका एक प्रिंट आउट निकाल सकते हो या फिर इसकी एक पीडीएफ फाइल बना के अपने फ़ोन पे या अपने लैपटॉप में सेव करके रख सकते हो, सो दैट जब भी इसकी फर्दर प्रोसेस होगी, काउंसलिंग हो या फिर एडमिट कार्ड हो, किसी भी तरह की प्रोसेस हो, उसके लिए आपको वो ज़रूरत लगेगा। Thank you very much for watching our video और प्लीज़ हमारी इस यूट्यूब चैनल JKYouth को सब्सक्राइब कीजिए और हमें इसी तरह से सपोर्ट करते रहिए। हम आपके लिए कंटिन्यू इस तरह के वीडियोस लाते रहेंगे, इस तरह के अपडेट्स आपको देते रहेंगे job related. Thank you very much.